नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं living room makeover कर रही हूँ। living room, drawing room या अतिथि कक्ष जो भी कह लीजिए, यह हमारे घर का आईना होता है। मेहमान सबसे पहले हमारे घर में इसी रूम में कदम रखते हैं और हमसे मुलाकात करते हैं। यानी कि drawing room हमारे व्यक्तित्व को झलकाता है। जो कोई आगंतुक हमारे घर आया है वो हमारे लिविंग रूम के डेकोरेशन को देख के समझ लेता है, भांप लेता है कि हमारी पसंद कैसी है। यानी कि लिविंग रूम हमारे घर की जान होती है। लिविंग रूम के दीवार का जो कलर है उसे हल्का और सौम्य ही हमें रखना चाहिए। भारी सामान या बहुत ज़्यादा डेकोरेटिव जो पीसेस होते हैं वो रख देने से पूरा जो एनवायरनमेंट है वो बोझिल सा लगता है। कई घर में आपने देखा होगा कि drawing room में घुसते ही उन्होंने इतने सारे सजावट के सामान रख दिए हैं, बहुत सारे, एक ही साथ बहुत सारे सजावट के सामान रख दिए हैं और बिल्कुल घर को भर दिया है। तो मुझे ऐसा अच्छा लगता है कि बिल्कुल हल्का हल्का हो, जैसे घुसते ही मतलब बिल्कुल अच्छा शांत महसूस हो। सजावट का सामान रखिए लेकिन दो तीन से ज़्यादा मत रखिए, इतना रखिए कि वो बोझिल सा ना लगे, बिल्कुल हल्का सा और सौम्य सा लगे, बहुत ही डिसेंट और क्लासी लुक दे आपके drawing room को। रेट कर सकते हैं, बिल्कुल हल्का सौम्य लगेगा आपको, बहुत ही क्लासी लगेगा। मैं आपको अपने लिविंग रूम का सेटिंग दिखाती हूँ। ये मेरा परमानेंट सेटिंग नहीं है। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि दिवाली से पहले मैं बहुत सारे आपके लिए दिवाली makeover living room के लिए, kitchen के लिए, डाइनिंग टेबल के लिए लेके आऊँगी। तो आप ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये है लिविंग रूम जिसका आज मैं makeover करूँगी। चारों तरफ से मैंने आपको कमरा दिखा दिया। अब मैं मुझे इसकी पहले सफाई करनी है। जब भी आप लिविंग रूम या किसी भी कमरे का makeover करें तो जो भी भारी सामान है, फर्नीचर वगैरह है, सबको हटा के अच्छे से डीप क्लीनिंग कर लें। झाड़ू और अच्छे से कोने-कोने में सफाई, झाड़ू या पोछा दोनों अच्छे से कर ले, ताकि क्योंकि इतने जो भारी फर्नीचर होते हैं वो रोज़-रोज़ हटाना आसान नहीं होता है, मुश्किल होता है। तो ऊपर दीवार में, ज़मीन पे, फ्लोर में खूब अच्छे से झाड़ू से और फिर पोछे से पहले सफाई कर लेंगे। आधा काम तो हमारा तभी हो जाता है जब हम अच्छे से सफाई, झाड़ू और पोछा कर लेते हैं कोने वगैरह में, बिल्कुल क्लीन हो जाता है। अब सोफ़े को आगे पीछे जहाँ भी खिसकाना हो, क्योंकि चारों तरफ अब साफ़ हो गया है। गंदा होने से होता है कि जब हम सोफ़े को खिसकाते हैं तो उसके नीचे से पहले गंदगी निकलती है। तो पहले अच्छे से सबको साफ़ कर लिया मैंने, झाड़ू और पोछा अच्छे से लगा लिया। अब जितने भी इसमें कपड़े वगैरह कवर करने के लिए जो भी रखा है मैंने, सबको पहले मैं हटा लूँगी। और सोफ़ा तो बिल्कुल मेरा रेडी है, इसको कुछ भी नहीं करना है अभी मुझे। इसमें सिर्फ मैं कुशन से इसको हाईलाइट करूँगी।
और ऐसा नहीं है कि हमें हर बार बाज़ार से कुशन लेके आने की ही ज़रूरत है। आपके पास जितने कुशन हैं, दो तीन तरह के कुशन मल्टी कलर करके असेंबल करके लगाइए, डिफरेंट कलर्स को एक साथ मिला के लगाइए, उसका अलग ही लुक आएगा। तो ये थ्री सीटर जो काउच है मेरा, ये रेडी हो गया। अब ये one seater one seater two है, इन दोनों को भी मैं हटा देती हूँ, इसके जो कवर वगैरह है सबको हटा दिया। और ये है कॉफ़ी टेबल, ये इसको भी पहले मैं साफ़ कर लेती हूँ। इस कॉफ़ी टेबल की क्लीनिंग की मैंने एक वीडियो डाली हुई है, वो आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। किस तरह से इसको साफ़ करते हैं शीशे वाला टेबल को, इसके लिए मेरी एक वीडियो है मेरे चैनल पे, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया से बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाता है। तो इस तरह से मैंने इसको बिल्कुल क्लीन कर लिया, ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया और फटाफट से साफ़ हो जाता है। बिल्कुल क्लीन कर ली, ऊपर नीचे शीशे का है। और ये खुद में ये कॉफ़ी टेबल इतना खूबसूरत है, ये मैंने होम सेंटर से लिया था, तीन साल चार साल पहले का, का ये टेबल है और बिल्कुल बढ़िया है। तो ये कॉफ़ी टेबल अपने आप में इतना सुंदर है कि इसको किसी और चीज़ से सजावट की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि कोई चीज़ खुद में इतनी खूबसूरत हो तो उसको किसी और चीज़ से अगर आप और ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश करेंगे तो उसकी जो खुद की खूबसूरती है वो दब जाती है। तो इसलिए इस कॉफ़ी टेबल को मैं कुछ भी नहीं करूँगी। इस कॉर्नर में मैंने एक लैम्प शेड रख दिया है। बिल्कुल हल्का मैं लिविंग रूम को डेकोरेशन दूंगी, बिल्कुल हल्का। ये दूसरा कॉर्नर है, यहाँ पे मैं लैडर स्टाइल का जो रैक आता है वो लगा रही हूँ। और जो भी डेकोरेटिव पीस आपके पास है वो लगाइए, साइज़ के अकॉर्डिंग लगाइए। जैसे इसकी साइज़ छोटी है तो इसमें जो डेकोरेटिव पीसेस मैं लगाऊंगी वो छोटी साइज़ की ही लगाऊंगी, क्योंकि अगर बड़ा लगाऊंगी तो वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा, ना ही लैडर रैक अच्छा लगेगा और ना ही डेकोरेटिव जो पीस है वो अच्छी लगेगी। बिल्कुल छोटी छोटी जो भी है आपके पास वो लगाइए। तो यहाँ पे मैंने तीनों रैक में छोटे छोटे पीसेस लगा दिए। ऊपर में मैंने कलरफुल दिए लगाए हैं। जब मैं दिवाली के लिए makeover करूँगी तो उसमें सिर्फ मैं दिए दिए लगाऊंगी, लेकिन अभी मैं जनरल makeover कर रही हूँ तो मैं दिवाली के रिगार्डिंग नहीं कर रही हूँ। ये छोटे छोटे पीसेस मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं। तो ये कॉर्नर मेरा बिल्कुल रेडी हो गया। अब वॉल के लिए यहाँ पे मैं डेकोरेटिव पीस लगा रही हूँ मिरर वाली। ये ऊपर लगाऊंगी, स्टूल लेके आती हूँ, ऊपर इसको मैं टांगूंगी। ये देखिए टंग गया मेरा।
ये कुछ इस तरह का दिखता है। ये देखिए गोल्डन कलर का है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही सुंदर है। बस इस वॉल में मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, कोई पेंटिंग कुछ भी नहीं लगाया, बस एक मैंने ये डेकोरेटिव पीस लगाया है। इसे देखिए ये पूरा वॉल कितना खूबसूरत लग रहा है, बिल्कुल रिफ्लेक्ट कर रहा है। और ये दोनों सोफ़ा बचा है, इस पर सिर्फ मैं कुशन लगाऊंगी, सिंपल एक एक कुशन डालूंगी। और अब इस कॉफ़ी टेबल के नीचे मैं कारपेट लगा देती हूँ। छोटा कारपेट है, ये भी मैंने तीन चार साल पहले होम सेंटर से लिया था, बिल्कुल बढ़िया चल रहा है, बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ है। चीज़ों को अच्छे से रखने से वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। अगर क्वालिटी थोड़ी अच्छी हो तो वो काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं और बढ़िया चलते हैं। ये देखिए बहुत ही क्लासी इसका डिज़ाइन है, बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है, बिल्कुल अनकॉमन डिज़ाइन है, बहुत ही छाट छाट के हमने लिया था इसे। और इस कॉफ़ी टेबल को मैंने और किसी चीज़ से नहीं सजाया है, बस यहाँ पे एक ये पीस रख दिया है और तीन चार इसमें फ्लावर्स रख दूँगी। और जब दिवाली वगैरह के लिए अगर आप सजाएंगे तो इसमें एक दो टी लाइट कैंडल डाल देंगे, अभी मैं नहीं डाल रही हूँ। बस इस तरफ का डेकोरेशन मेरा कंप्लीट हो गया। अब मैं पर्दे का करती हूँ, पर्दे को खोल देती हूँ। मैंने इसको नॉट लगा के रखा था, पर्दे को खोल देती हूँ। इसमें मैंने छः पर्दे लगाए हैं। ये पर्दा भी मेरा तीन चार साल पुराना है। इसके अंदर गोल्डन काम, बहुत ही सुंदर गोल्डन काम किया हुआ है, एम्ब्रॉयडरी है, गोल्डन कलर की एम्ब्रॉयडरी है और उसके साथ में मैंने कॉन्ट्रास्ट में प्लेन गोल्डन कलर लगाया है। ये सामने से पास से बहुत ही सुंदर पर्दा लगता है। इस तरफ इस वॉल में, एक वॉल में सिर्फ पर्दे हैं, इसमें सिर्फ एक शो पीस है, कॉर्नर में सिर्फ एक लैंप लगाया है। मुझे ना कॉर्नर मुझे थोड़ा सा खाली लग रहा है, तो यहाँ पे मैं एक आ, सोच रही हूँ प्लांटर लगा दूँ। यस, प्लांटर लगाने से देखिए कितना ग्रीनरी आ गया। एक सिंपल सा मैंने प्लांटर लगाया है, एक प्लांट लगाया है। ये देखिए ओरिजिनल प्लांट है, कितना अच्छा, कितना मतलब बिल्कुल उसको कहते हैं जिसको आ, इसका लुक ही चेंज हो गया। और एक नीचे में भी लगा दिया है। ये देखिए दो प्लांट लगाया मैंने, कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये दो टी लाइट कैंडल मैंने खूबसूरत लग रहा है इसलिए मैंने दो लगा दी है इसमें। दिवाली वगैरह के लिए इसमें तीन चार लगा देने से बहुत ही सुंदर लगेगा। देखिए कितना क्लासी लुक आ रहा है। बिल्कुल तीन या चार मैंने इसमें डेकोरेटिव पीसेस रखी है, कुछ भी नहीं रखा है, बिल्कुल प्लेन रखा है, सिंपल रखा है और कितना सोबर लग रहा है। बिल्कुल एलिगेंट लिविंग रूम बनके तैयार हो गया है हमारा। सिर्फ डेकोरेटिव पीसेस रखने से ही हमारा लिविंग रूम खूबसूरत नहीं हो जाता है। थोड़ा सा आपको अपना ये लगाना पड़ेगा कि किस तरह से कहाँ पे क्या चीज़ रखें जिससे वो बिल्कुल उभर के उसकी खूबसूरती आए। कम से कम आप अपने लिविंग रूम में सामान रखने की कोशिश कीजिए जिससे वो ज़्यादा वो जो डेकोरेटिव पीस रखा है वो बिल्कुल उभर के आएगा, बहुत ही सुंदर लगेगा। ये देखिए कुछ इस तरह का दिखता है। इसमें फेर बदल करके आप भी अपने लिविंग रूम को कुछ इस तरह का बना सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप मार्केट जाके महंगी महंगी चीज़ें लेके आएँ और तब अपने लिविंग रूम को, आपके पास जो भी चीज़ें हैं उससे ही आप बहुत सुंदर सजा सकते हैं। थोड़ा सा क्रिएशन की ज़रूरत है, क्रिएटिविटी अपनी लगाइए और सबके पास क्रिएटिविटी होती है। तो देखा आपने, मैं कोई भी सामान बाज़ार से ख़रीद के अभी नहीं लाई हूँ, जो घर में है उसको ही आगे पीछे करके फिर बदल करके बिल्कुल नया लुक देने की कोशिश कर रही हूँ। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये था ज़ीरो बजट में मेकओवर, उम्मीद है पसंद आई होगी।